अब अल्फाबेट sequence और अल्फाबेट अरेंजमेंट में एक आपका टॉपिक है डिक्शनरी पैटर्न, उसको आज हम लोग पढ़ेंगे। तो हेडिंग डालेंगे क्या? डिक्शनरी पैटर्न। तो डिक्शनरी पैटर्न क्या होता है? जो इंग्लिश डिक्शनरी होगी हमारी, उसमें जितने भी वर्ड मीनिंग हैं, जितने भी आपके वर्ड मीनिंग होते हैं, वो अल्फ़ाबेट के इंक्रीजिंग ऑर्डर के रेस्पेक्ट में आपके अरेंज किए जाते हैं। अल्फ़ाबेट के इंक्रीजिंग ऑर्डर में क्या किए जाते हैं? अरेंज। अब डिक्शनरी में जो वर्ड अरेंज किए गए हैं उनको, जैसे अगर एक सिमिलर अल्फ़ाबेट के अगर मान लो एक से ज़्यादा वर्ड हैं तो हम उनको कैसे कंपेयर करते हैं और उस पर क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं एग्जाम में, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो इसमें सबसे पहले हम एक एग्जाम्पल से समझेंगे कि डिक्शनरी पैटर्न में अल्फ़ाबेट को अरेंज कैसे करना है। जैसे इसमें कुछ अल्फ़ाबेट गिवन है, पहला ए नंबर पर गिवन है ऐप, सेकंड नंबर पर गिवन है आपको एप्पल, और थर्ड नंबर पर गिवन है एपेक्स, फोर्थ नंबर पर अप्रोक्सीमेट और फिफ्थ नंबर पर गिवन है अप्लाई, अप्लाई। तो ये आपके पांच अल्फाबेट गिवन है, वर्ड मीनिंग गिवन है। इनको हमें डिक्शनरी पैटर्न में अगर अरेंज करना है तो हमें क्या करना पड़ता है, इनके अल्फाबेट्स को कंपेयर करना होता है। अल्फाबेट को जब कंपेयर करेंगे तो एक sequence में कंपेयर करेंगे। सबसे पहले हम फर्स्ट वाले अल्फाबेट को कंपेयर करेंगे। अगर वो अल्फाबेट सभी में सेम है, अगर वो अल्फाबेट एक से ज़्यादा वर्ड मीनिंग में सेम है, तो फिर हम कंपेयर करते हैं किसको, सेकंड वाले अल्फाबेट को, वो भी सेम है तो फिर थर्ड वाले को, और वो भी सेम है तो आगे नेक्स्ट वाले को। तो जब तक हम कंपेयर करते जाएंगे जब तक हमें डिफरेंस ना मिले। इन सारे वर्ड मीनिंग के अंदर अगर हम देखें तो पहला वाला ए अल्फाबेट ये सभी में सेम है, ये अल्फाबेट क्या है, इन सब में सेम है। तो क्या पहले वाले अल्फाबेट के बेसिस पे डिफरेंशिएट कर पाएंगे? नहीं, पहले वाले अल्फाबेट के बेसिस पे डिफरेंशिएट नहीं कर पाएंगे, तो दूसरे वाले को कंपेयर करते हैं। यहां पर आपका पी गिवन है, यहां भी पी गिवन है, ये भी पी, ये भी पी और ये भी पी। सेकंड वाले अल्फाबेट के बेसिस पे भी हम इसको कंपेयर नहीं कर सकते क्योंकि ये भी आपका सब में क्या है, सेम। तो फिर हम अब थर्ड वाले अल्फाबेट की तरफ बढ़ जाएंगे। थर्ड वाले में यहां पर देखो क्या गिवन है, ई। यहां पर पी गिवन है, यहां पर भी ई है, यहां पर पी और यहां पर भी पी। अब इसमें थ्री वर्ड मीनिंग ऐसे थे जिसमें आपको पी गिवन था और थ्री वर्ड मीनिंग में आपका ई गिवन है। तो ये बताओ पी और ई में से पहले कौन सा अल्फाबेट आएगा, ई। तो अब पी वाले अल्फाबेट हैं, वो तो आपका ई वाले के बाद में ही एग्जिस्ट करेंगे। तो सबसे पहले ई वाले अल्फाबेट को देखें तो यहाँ पर ई है और आपको ई कहाँ पर मिलेगा? यहाँ पर। अब ई के बाद नेक्स्ट अल्फाबेट यहाँ पर एक्स है, लेकिन यहाँ पर तो कोई अल्फाबेट नहीं है। तो जब अल्फाबेट खत्म हो जाते हैं तो जो वर्ड मीनिंग बचेगा, उसको हम लोग पहले प्रेफरेंस में पहला आपका पोजीशन देंगे, ठीक है? तो इसमें जो फ़र्स्ट प्लेस पर आएगा, वो क्या आएगा? एप आएगा, ठीक है? ये बात समझ में आ गई? सेकंड प्लेस अगर फ़र्स्ट पर ये है तो सेकंड प्लेस पर सेकंड ई वाला अल्फाबेट आएगा, वर्ड मीनिंग आएगा, जिसमें क्या एफ़ एक्स गिवन है तो सेकंड नंबर पर क्या आएगा? सी। अब थर्ड नंबर पर पी वाले अल्फाबेट बच गए आपके पास में। पी कहाँ पर गिवन था? यहाँ पर ये आपका एक तो बी बच गया, एक तो आपका डी और ई बच गया। अब इनको कंपेयर कर लेते हैं। थर्ड प्लेस पर सेम अल्फाबेट है, कौन सा? पी। फोर्थ प्लेस पर यहाँ पर एल, यहाँ पर आर और यहाँ पर एल। तो इन दोनों में एल वाले अल्फाबेट हैं, ये आपका नेक्स्ट प्लेस पर आएँगे टू प्लेस पर, और जो ये आर वाला अल्फाबेट है ये सबसे लास्ट में होगा। तो आर वाला अल्फाबेट जो डी है ये कहाँ होगा? सबसे लास्ट में। अब बीच में दो अल्फाबेट जो बचे, जिसमें एल था, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, इसके बाद क्या आएगा आपका ई, और यहाँ पर क्या है बाई। तो पहले ई वाला अल्फाबेट पहले आएगा और उसके बाद आ, सबसे लास्ट वाला ये ई, ये फोर्थ प्लेस पर आ जाएगा। तो ये डिक्शनरी पैटर्न होगा। इस पर जो क्वेश्चन है वो सेम इसी तरह से पूछे जाते हैं। ये सभी के समझ में आ रहा है? डिक्शनरी पैटर्न पे क्वेश्चन इस तरह से पूछे जाएँगे, जो भी अल्फाबेट गिवन है उनको एक सीक्वेंस में आपको अरेंज करना है, ठीक है? तो इस पर बेस्ड कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। चलिए इस क्वेश्चन के देख लेते हैं। इसमें अगर हम बात करें अल्फाबेट्स की, तो पहला अल्फाबेट यहाँ पर क्या है? एस, यहाँ पर भी एस है, यहाँ पर भी सेम है, और यहाँ भी और यहाँ पर भी। तो पहले अल्फाबेट के बेसिस पे डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएँगे। तो सेकंड वाले अल्फाबेट की बात करेंगे, यहाँ पर क्या है? यू, यहाँ भी यू है और यहाँ पर भी यू, यहाँ पर ओ है और यहाँ पर यू। तो ओ और यू में पहले क्या आएगा? ओ आएगा। तो सबसे फ़र्स्ट प्लेस पर क्या आ जाएगा आपका? डी आ जाएगा, ठीक है। अब यू वाले अल्फाबेट कौन से बच गए? ई, सी, बी और ए। तो सेकंड अल्फाबेट इन सभी में क्या है? सेम है। तो थर्ड वाले अल्फाबेट पर आते हैं, यहाँ पर आर, यहाँ भी आर, यहाँ पर भी आर और यहाँ पर क्या है? एम। तो पहले एम आएगा, उसके बाद आर आएगा, तो सेकंड नंबर पर क्या आ जाएगा? सम। तो ये ई वाला जो वर्ड है ये सेकंड प्लेस पर आ जाएगा। थर्ड प्लेस की बात करें तो यहाँ पर आर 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 सब में सेम है। फोर्थ प्लेस पर एफ, पी और आर. तो एफ, पी और आर में पहले क्या आएगा? एफ, उसके बाद पी और उसके बाद आर. तो ये तीनों एक सीक्वेंस में आपके मिलेंगे। तो पहले ए, फिर बी और फिर सी। तो ये डिक्शनरी पैटर्न के अकॉर्डिंग सारे अल्फाबेट अरेंज हो जाएँगे, वर्ड मीनिंग। तो हो जाएँगे क्वेश्चन इस तरह के अगर पूछे जाएँगे तो। चलिए डिक्शनरी पैटर्न पर आपको इसी तरह से क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है डिक्शनरी पैटर्न में, आपका पूछ लिया जाता है कभी कभार, तो आप इसको आराम से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू.